हेलो दोस्तों, आज बनाने वाली हूँ मैं नवरात्रि के लिए स्पेशल आलू का हलवा, नमकीन आलू का हलवा बनाने वाली हूँ। एक बार खाओगे तो आपका ये बार बार खाने का मन करेगा। तो यहाँ पर मैंने पहले कढ़ाई रख दी है गर्म होने के लिए। इसमें डाल दिया है मैंने दो से तीन चम्मच शुद्ध देसी घी। घी में ही इसको बनाएँगे हम। तो इधर घी को गर्म होने के बाद यहाँ पर मैंने हरी मिर्ची ली थी, दो से तीन से चार हरी मिर्चियाँ ली थी, उनको अच्छे से थोड़ा हम पका लेंगे। उसके बाद आलू बॉईल किए हुए लिए थे यहाँ पे, उनको मैंने छोटे साइज़ में काट लिया है। साइज़ आप किसी भी हिसाब से रख सकते हो। तो पहले क्या करेंगे, आलूओं को इस मिर्ची में अच्छे से फ्राई करना है। इस तरीके से थोड़ा सा फ्राई करने के बाद इसमें मैं डाल रही हूँ कुटी हुई बारीक kali mirch. तो यहाँ पे छः तीन से चार लाल kali mirch ली थी, इनको अच्छे से कूट लिया है मैंने और इसमें डाल दिया है। उसके बाद यहाँ पे हम नमक लेंगे तो व्रत में जो खाने वाला नमक होता है, सेंधा नमक, वो हम इसमें यूज करेंगे। तो यहाँ पे मैंने एक चम्मच सेंधा नमक डाल दिया है। आप नमक अपने हिसाब से, अपने टेस्ट के अनुसार डालिएगा और मिर्ची भी। तो यहाँ पे मैं इन सब चीज़ों को अच्छे से मिला लूँगी। अच्छे से मिलाने के बाद इस तरीके से फ्राई कर लेंगे कि सारे मसाले और मिर्ची इसमें आलूओं में अच्छे से मिक्स हो जाए। अब अंदर तक फ्लेवर लाने के लिए हम क्या करेंगे, इसको हम कम से कम पाँच मिनट तक इसी तरह कवर करके रख देंगे। पाँच मिनट बाद इसको हटाएँगे तो ये सारे जो मसाले डाले हैं उनका फ्लेवर आलूओं में अच्छे से आ जाएगा और इस तरीके से हम चला देंगे। बहुत ही कम टाइम में हमारा ये वाला नमकीन हलवा बनके तैयार हो जाता है और खाने में बहुत टेस्टी लगता है। एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा इस रेसिपी को। अगर मेरी वाली रेसिपी पसंद है मेरे चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा आपको ये कैसे लगी। अगर आप एक बार ये व्रत में बना लेंगे तो आपका नौ दिन बिल्कुल यही खाने का मन करेगा। ज़रूर ट्राई करिएगा, बहुत टेस्टी लगता है और हाँ आसानी से बन भी जाता है। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए बाय।